जी आ नमस्कार मित्रों तो आज है 11 अक्टोबर मंगलवार और UPSC प्रिलिम्स को भी 229 डेस आ लेफ्ट दोसो 29 दिन तो कुछ लोग कि आँ अभी तो बहुत टाइम है पना हपतों के हिसाब से महिनों के हिसाब से सोचो तो 8 महिने से कम समय बाकि है जिसमें आपने History, Geography, Quality, Economy, Environment, Science, Current Affairs, Ethics, Optional Subject और कई सारी चीज़े करनी है तो discipline से रहो त्योहार आते रहेंगे पड़ाई छूटनी नहीं चाहिए कल मैंने audio note नहीं बनाया था इसलिए नहीं कि मेरी आलस है लेकिन इसलिए कि कल exam related कुछ खास था नहीं किराज का समाचार जल्दी देख लेते हैं This is Indian Express एमदाबाद Edition Page 1 Advertisement, Page 2B Advertisement, Page 3B Advertisement, Page 4B Advertisement Page 5 Person in News में मुलायम सिंग यादव जो उत्तर प्रदिश के तीन बार Chief Minister साथ बार Member of Parliament बारत के पूर्वर रक्षा मंतरी Defense Minister रह चुके थे उनका देहान दुआ वो सैफ़ई Village in Itawa District in UP वहाँ बिलॉंग करते थे तो State Service exam के अंदर ये सब चीज़े मालूम होनी चाहिए उसके बाद Supreme Court के अंदर कॉलेजियम सिस्टम में इसका नाम रखो नहीं रखो वो सब Controversy चलती रहती है Ball by ball things not important General terms में, overall terms में आपको पता होना चाहिए कि कॉलेजियम व्यवस्ता क्या है और उसमें क्या criticism है, क्या फाइदे हैं वगेरा तो वो थियरी एक बार पढ़के खतम करो फिर रहिशिया उक्रेन के अंदर missile attack लेकिन वो रोज चलते ही रहता है फिर पेज 5, 6, 7, 8, 9 कुछ काम का नहीं पेज 10 से कॉलम चलते हैं तो क्यूंकि मुलायम सिंग यादों का देहान दुआ तो उनकी सब ओबिचुरी श्रत्दांजली या स्मरणांजली प्रकार की जो कॉलम है वो काफी है फिर वो इरान के अंदर वो एक मैला ने ठीक से हिजाब नहीं पहना था और पुलिस ने टॉर्चर करके मार दिया उसके बारे में सब कॉलम्स चल रहे हैं पेज 11 पर सी राजा मोहन ने इंटरनेशनल इलेशन में वो बारत पाकिस्तान बारत अमेरिका रिष्टो के बारे में लिखा है आप अपनी वोकेबिलरी आर्टिकुलेशन स्किल बेतर करने पढ़ सकते हैं बाकी वही सब पुरानी बाते हैं फिर 14 अक्टोबर 1956 को डॉक्टर बियार आमबेट करने बहुत दर्म अंगिकार किया था उसके बारे में एक कॉलम है सिनेमा होल बंद हो गए थे पिर वापस चाल हुए उसकी एक कॉलम लेकिन वो तो एक्जाम के लिए खास काम की नहीं पेज 12 पर पॉलिटिक्स में वही सब शिव से ना और उसकी इलेक्शन चुनावची नहा की सब कॉन्टरोवर्सी कल भी मैंने वो एक मीम बना कर आपको बताया था कि यही कॉन्टरोवर्सी पहले भी हो चुकी है मालब यह तो करीब जून जुलाई से मामला चला है तो उस वकद भी एक्स्प्रेंट सीरीज आई थी मेरे कहल से पिछले साल भी कुछ यह LGBT पार्टी के अंदर ऐसा विवाज चला था दो गुट हो गए तब भी थियरी एक्स्प्रेंट सीरीज आई थी तो आप तयारी कर रहे हैं तो एक बार में पढ़के खतम करो उसकी क्या सिस्टम है मालब आपका जो भी पूराना करंट अफेस बैकलॉग होगा जो भी आप मंधली पीडियाप देखते होंगे तो यह मालब रोज कुआ को दो रोज पानी निकालो that is not healthy or efficient वो ऐसी बात है कि तंबाको जिसको addict हो गया है तो दिवाल से वो खुरेज-खुरेज के चूना निकलता है और रोज उसको तंबाको में मिला के खाता है यह जो रोज खुरेज-खुरेज के current affairs निकालना rather than कि सब syllabus को complete करने की priority रखना वो आपनो mentality change करने की जरूबत है पे 13 places in news में महाकाल लोक corridor जिसका मध्यप्रदेश के उज्जयन में उद्गाटन होने वाला है फिर page 15-14 में उसकी सब explain series एकुल मिला कर कि वहाँ पर religious pilgrim tourism को promote हो सके इसलिए यह सब infrastructure development उज्जयन में हो रहा है जिसका नाम है इस project का नाम है महाकाल corridor उसके बाल nobel in economics अब जब हम कहतें nobel in economics तो असल में technically correct word is saverage rix bank price in economic science इस बार अमेरिका के तीन economist को दिया गया और जिस चीज के लिए दिया गया वो समझने में बहुत आसान है कि banking and financial crisis के research के बारे में तो कुल मिला कर इनका यह कहना है पहली बात हम पहले यह सोचते थे कि अगर economic crisis आती है तो bank fail हो जाते है मतलब जो आर्थिक संकट है उसका परिणाम होता है banking व्यवस्था में संकट जबकि इनका यह कहना है कि नई कभी-कभी यह होता है कि banking व्यवस्था में संकट आता है जिसके चलते आर्थिक संकट आता है banking crisis itself can result into financial crisis and therefore strong regulation over the banking system is necessary अब आपके यहां यह तो common sense की बात है लेकिन पहले 50s, 60s, 70s, 80s के जमाने में ऐसा नहीं सोचा जाता था पिर यह बैन बर्ना की जो मेरे कहल से अमेरिका की central bank के एक जमाने में governor भी थे उसने 80s के जमाने में ऐसा research paper लिखा और उसके बाद इस चीज़ की एहमियत समझी गई और strong regulation banking system पे लागू किये गए उसके लागा बाकी जो दो economist है उनका research ऐसा कहता है कि एक तरफ जो depositors है उनको पैसा save भी करना है और वो यह चाते है कि हमको जब भी चाहो तो हम पैसा withdraw भी कर सके मलब demand deposit जैसा और सामने जो लोग loan ले रहे हैं वो यह चाते हैं हमको loan मिले था हमको बहुत देरी से 10-12-15 साल बाद दीरे दीरे चुकाना पड़े है सामको चाहिए तो जो depositors है उनको जल्डी जल्डी पैसा वापस चाहिए जो loan टेकर है उनको तो देरी से पैसा return करना है तो इन दोनों की requirement को balance कैसे करें तो वो काम bank करता है कि आपने पैसा deposit के आपकल आप withdraw भी कर सकते तो ऐसा नहीं कि उसने जो loan में दिया था वो पैसा लेकर आपको वापस दिया नहीं तब तक किसी और डिपोजिटर ने दिया होगा है ना तो इसकी टोपी उसके सर पे चलते रहती तो यह जो पूरी process है उसको हम कहते है maturity transformation maturity transformation तो इसके जरी यह bank यह पूरी system को चलाता है और वो बहुत जोरदार चीज़ है ऐसी सब research उसके बाद तीसरी explained series है कि भारत में पूरी दुनिया में सबसे ज़ादा गरीब लोग कहां है percentage wise नहीं number wise एक करोड़ दो करोड़ पचास करोड़ ऐसा तो करीब भारत में ऐसे 5.6 करोड़ लोग हैं जो की दिन में करीब 46 रुपे से कम में अपना जीवन बसर कर रहे हैं उसके मुकाबले चीन के अंदर गरीबों की संख्या काफी कम हो गई है और फिर उन्होंने ये कैसे आंसिल क्या उसकी सब बात है इसे पहले भी economic survey ने एक बार लिखा था कुछ तो combine देख लेते 3-4 मुद्दे ही है कि एक जमाने में चीन में भी गरीबी तो बहुत थी है माउट से तुंके जमाने में लेकिन फिर वहाँ पर एक नए नेता है डैंक जियोपिंग तो आप उसको सोच सकते हैं कि जैसे इदर नरसीमा राव ने LPG reforms लिए liberalization, privatization, globalization, globalization ऐसा सब खेल उसने किया था और हमसे पहले शायद 2000 आप कीज़े 1980s में ही कर लिया होगा जिसके जलते मलब FDI reform किया हो, currency, convertibility allowing foreign companies to set up units manufacturing पे ज़्यादा focus किया low skilled जो उनके workers थे उनको textile, leather और ऐसी सब toys, cushion toys soft toys, teddy bear टाइप की चीज़ वो सब बना कर उन्होंने economy को grow करवाया, इसके अलाबा वहाँ पर health और education को जोर दिया गया economic survey ने कुछ पाया था कि जैसे इंडिया में up to class 8 compulsory है, वहाँ पर class 9 तक पड़ाई compulsory होती है और वो ज़्यादा strongly और अच्छे से उसको करवाया जाए और healthcare और pension system होती है तो इस result वहाँ पर सब गरीबों को social security जादा है बीमार हो गया, बुड़ा हो गया pension मिलेगा कि नहीं वगएरा तो हमने भी ये चीजों को focus करना है 1978 में ही चाइना में infant mortality rate 1000 बच्चे पैदा हुए तो उसमें 52 ही मरते हैं जबकि इंडिया में ये number अभी भी बहुत जादा है तो ये सब दिखाता है कि हमें उनसे वो सबक लेने और अपने health education पर focus करना है low skill manufacturing पर focus करना है then we can also remove poverty that is the gist of it page 15 में मुलायम सिंह आदाव पर और सब columns page 16 quality के अंदर supreme court में एक PIL हुई है कि ये जो hate speech गुरुना फेलाने वाली नफरत फेलाने वाले जो बयान दिये जा दे तो वो ऐसा एक वो तीर कमान से छूट गया फिर आप उसको सजा भी दे दो ऐसे नेता को तो भी जो जखम हुआ है जो उससे दंगे फैले हैं उसको आप undo नहीं कर सकते तो सुप्रीम कोट ने पाया हाँ ये बात सही है और फिर इस पर कुछ strict regulation करते हैं तो ये मामला चला है हलाकि अब जो final guidelines कुछ आए ताब हम उसको आराम से पढ़ेंगे कल शायद world mental health दिवस्त था तो health ministry ने एक नया 24 by 7 tele mental health service लॉंच किया है का नाम है टैली मानस तो टैली मानस किसके लिए medical health के बारे में help line है अपने विदेश मंत्री S.J. Sankar ने ये का है कि एक जमाने में अमेरिका, यूरोप और ये western powers हमको हत्यार नहीं बेचते थे पाकिस्तान के वो ताना शा जो थे वो जो भी जेनरल अयूब खान या मुझे सब के नाम नहीं आते क्योंकि मैं वो अगेन एक था टाइगर जेमस बॉन्ड वाली चीज़ अपने लेक काम के नहीं तो हाँ अमेरिका उसको गोद में बिठा कि सब हत्यार बेचता था और हम को नहीं बेचता था तो अगर हम रश्या से हत्यार खरीते हैं तो हम तो वहाँ से खरीदेंगे तुम हमको मत सिखा हूँ अभी जो अभी ये यूक्रेन रश्या सेंक्शन और ये सब बाते चलती है फिर और भी इदर उदर की बातेपन नया जानने को कुछ नहीं मित्रो स्पेस रिसर्च में प्राइवेट सेक्टर को इन्वाल करने के लिए सरकार जो कदम उठा रही है तो उसमें कुछ एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं कि जैसे हम भी इलॉनमस जैसा स्पेस टूरिजम या कुछ करें तो उस पर इंशौरंस पॉलिसी बीमा की वो जो प्लेन डैमेज हो गया या लोग मर गए वो सब चीजों को और बहतर करने की जरूरत है और इसके लिए कुछ नया कानून वगेरा बले देन इट विल हल्प आगे एथिक्स और उसमें भी कंपेशन टूवर्ड्स आल लिविंग बींग्स सभी जीवित चीजों पर अनुकंपा अगर आपको पूछा जाए हिपोपोटेमस या पांडा तो तुरंट आपके दिमाग में क्या अच्छा एक गोलू-मुलू जानवर प्यारा सा जानवर लेकिन अगर आपको और कभी उसने किसी इंसान को काटा नहीं वो अपना जीवन उसने बिताया तो वहाँ सब श्रद्दालों का ये मानना है कि ये मतलब खुद में एक सन्यासी था तो जब इसका देहांत हुआ तो सब अंतिम विदी की गई जैसे हिंदू सन्यासी की की जाती है और अंत में उसको दफना दिया गया भू समाधी दे गई ताप कि इसमें क्या ये तो सब दार्मिक चीज़े आप बता रहे है मित्रो एथिक्स भी है न कि सोचो attitude towards animal कि नाग देखा दो मार दो या मगर मच देखा तो भाग जाओ ये सब को बचने के लिए जरूरी है कि इस प्रकार से उनके compassionate nature को भी highlight किया जाए ताकि ये जो इनसान और पशुओं के भी जो टकराव होता है और हम उनको मार देते हैं कि ऐसा जरूरी है कि वो हमको खा जाने के लिए आता हो दूसरा ये जो temple trust board था उसके chairman ने ये भी खुलासा दिया कि हम ऐसा नहीं कह रहे हैं कि ये crocodile मतलब vegetarian बन गया था मंदिर में रहके हाला कि मंदिर में जो प्रसाद दिया जाता था तो कभी-कभी वो चीज़ भी खाता था मतलब कि religion के साथ आप देखे scientific temper भी उन्होंने कायम रखा वरना सामान रूप से ऐसा कुछ होता है तो कुछ लोग सब अंश्रद्धा फैलाते कि ये तो crocodile vegetarian था वगयरा तो chairman ने खुद ही बोल दिया नहीं ऐसा नहीं था तो man and animal के बीच ये compassion और ये सब में सोचने लिखने के मुद्धे depend करते हैं आप को क्या पूछा गया और आप उसे कैसे quote करके आगे बढ़ाना चाहते हैं लंबा सा कुछ निबन पूछा हो इंसानों पर लेकिन हम उल्टा उन पर उनका शिकार करते हैं वगयरा so think about this you will get many points to reflect page 17 ये अमेरिका में कुछ rap star है Kanye West तो वो सब ऐसा लिख रहे Jewish people को मार दो वगयरा और उसका Twitter, Instagram ब्लॉक हुआ कैर वो personal news कामका नहीं समध नाम को ये है गुरुना फेला रहे कि येहुदियों को मार दो वगयरा page 17 पर एक और चीज़ है वो काम की अगर reading आप hobby के रूप में shock के रूप में अपने interview form में लिखने वाले है बात ऐसी है कि Colin Hoover नाम की एक महिला उसने अमेरिका में बाकी सब novelist के मुकाबले जादा उसकी किताबे इस बार बिख गई वहाँ के famous novelist में वो John Grisham वगयरा है जो शायद वो legal thriller टाइप की books लिखते है तो ये महिला की ऐसी खास unique बात क्या है कि इसकी किताब ऐसे कैसे बिखती होंगी अब वो ऐसे नहीं कि कभी domestic violence का लिख दिया कोई भी drugs का लिख दिया तो उसका कहना ये है कि ये जो आमने रटे रटाए formula बनाए है कि इस टाइब की book होगी तो ही वो best selling बनेगी ऐसा जरूरी नहीं है कोई भी book best seller बन सकती है fiction मतलब कालपनिक कताओ में और उसके चाने वाले बहुत है और वो बहुत viral सब बनता है वगेरा तो मतलब interview में आपने लिखा है कुछ reading is my hobby and fiction reading और आपको कुछ पूछा जाता है कि अच्छा अभी कौन से genre बहुत अच्छे चल रहे है legal thriller है या crime है या detective या fantasy fiction तो मतलब ये भी एक angle सोचने लायक है कि ऐसा जरूरी नहीं है कुछ भी लिखो तो भी वो viral हो जाता है डिपेंड करता है Instagram follower TikTok वाले वो आपका क्या viral करवा देते है page 18 economy मित्रो जब PUBG बैन हुआ था तो मुझे इतना जटका नहीं लगा था जितना आज लगा है क्योंकि VLC player जो की वीडियो चलाने के लिए मैं खुद भी software यूज करता हूँ तो इसको सरकार ने अब की इसको ban कर देंगे इसकी website क्योंकि ये सब चाहिना को data दे देता है cannot important for exam दूसरा economy में international trading rupiah वो कुल मिला कर बात जो उसका तो वो वाली चीज में तो रशिया को ban कर दिया अमेरिका ने वो सब जो Ukraine crisis हुई हाला कि swift messaging system वो Belgium की कोई संस्था चलाती है पर ये western power का अपना सब जगा वो दबाव बनता है तो अमने ये सोचा कि क्यों न सिधा अलग-अलग currency में सिधा settlement होता रहे कि जैसे रशिया इंडिया से मुलब इंडिया अगर रशिया से कुछ खरीता है oil gas और हम उसको payment कर देंगे रूपिय करनसी में और वो UKO bank या भारत की ऐसी कोई bank में डाल देंगे पैसा और फिर उस account से रशिया की company उनी रूपी करनसी से बारत में से उसको जो भी अनाच चावल दवाईया खरीदने हो खरीद के ले जाए तो इससे फायदा क्या होगा कि यह जो dollar exchange rate volatility international sanction इन सबसे हम हट सके तो ऐसा international trade in रूपी RBI ने guidelines भी बनाई थी लेकिन बारत के सिर्फ दो bank UKO bank और Yes bank नहीं ऐसा उसके लिए जो वस्टो अकाउंट या system बनानी होते है क्योंकि बाकी सब bankों को डर लगता है कि हम ऐसा कुछ करेंगे तो अमेरिका वाले हम पर भी sanction लगा देंगे अब आपको प्रशना हो कि sanction लगे तो हम तो इधर है न अमेरिका क्या बिगा लेगा हमारा State bank of India की अगर कोई branch New York में होगी तो sanction लगाने का मतलब है वो अमेरिका वाले उस branch को भी बंद करवा देंगी और उसकी deposit सारी penalty में ले ले हैं ऐसा सब खेल हो सकता है So there is some hesitation तो जाने लाइक एक दो मुद्दे क्या है एक तो यह कि रूपी का सीधा ट्रेड करने के लिए जो account बना जाए उसका नाम होगा Special Wastro account RBA तो चाहते हैं सभी बैंक ऐसा करें ताकि डॉलर का जो domination है प्रभूतव है वो कम हो सके लेकिन बैंकों को डर लगता है क्योंकि अमेरिका उन पर sanction यानी प्रतिबन लगा सकता है Page 18 पर और एक efficiency आप जानते हैं वो 7th Pay Commission सात्वा वेतनायोग तो वेतनायोग जब बनता है तो सरकारी कर्मचार्यों की salary सीधी बढ़ा देते लेकिन अब सरकार ने ये का कि ये जो सरकारी general insurance company है वो new India insurance, oriental insurance वगेरा या LICB तो उनको अपने staff की salary बढ़ानी है तो ठीक है सरकार उनको पैसा देगी लेकिन शरत है कि it should be linked with performance मलब वो staff ने कितना काम किया वो कितने नए customer लेके आया वो सब तुम कर किया हो तो तुमारा salary बढ़ाएंगे यसे हवा में सिधा ही नहीं बढ़ा देंगे तो मलब यह क्या public sector undertaking को profitable करने के लिए efficient करने के लिए वहाँ का staff जो RC और पैर फैला के table पे बैठता हो तो वो बंद हो जाए काम करें इसलिए यह सब किया जा रहा है insurance का नाम लिया तो IRDAI full form याद रखना है insurance regulatory and development authority of India उसने पाये कि भारत में यह जो vehicle होते हैं आप जानते है third party motor vehicle insurance company लेना होता है कानून में लिखा है मलब आप किसी को गारी ठोक देंगे तो उसका जो नुकसान हुआ तो insurance company बरपाई करे लेकिन उसका premium वो आपके user पे होता है वगएरा तो यह चीज compulsory है लेकिन फिर भी भारत में 50% से जादा vehicle uninsured है लब शरू में पहली बार आप खरीदते हैं तब तो compulsory लिया होगा लेकिन वो policy expire हो जाए फिर उसको renew नहीं कराते वगएरा और साथी साथ भारत में हर एक 100 लोगों के सामने सिर्फ तीन लोगों के पास life insurance है तो यह सब चिंता का विए क्यों मर जाएगा तो उसकी family का फिर कौन ख्याल रखेगा तो insurance penetration insurance density यह सब बढ़ाने के लिए कदम उठाना जरूरी है पेद 19-20 सब sports के समाचार कुछ खास काम का नहीं तो यह ता आज का newspaper, see you next time